हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं बिहार विधान परिषद की, जो कि 2019 की वैकेंसी है। 2020 से इसकी इंटरव्यू जो स्टार्ट हुई थी और 2021 में यहाँ पे लास्ट हो चुकी है दोस्तों। और यहाँ पे अब आज जो है हम लोग बात करने वाले हैं advertisement number seven oblique two thousand nineteen और एट ऑब्लिक टू थाउजेंड नाइनटीन के जो सभी पोस्ट हैं उनके बारे में दोस्तों। खासकर Office attendant वाले कैंडिडेट तो ज़रूर वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज़ें बताने वाले हैं कि इस जो वैकेंसी आई है इस जॉब में आपकी जो है प्रमोशन होगा या नहीं होगा, तो कब होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, ये सभी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और साथ में ये भी बताएंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा कमेंट जो है कैंडिडेट का ये रहा है कि जॉब जो है परमानेंट है या कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, यानी कि ये संविदा आधारित है या गवर्नमेंट की तरफ से ये जो है परमानेंट जॉब दी गई है। तो सभी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं दोस्तों। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी ज़रूर प्रेस कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि आपके लिए इस तरह की जो है खबर लेके आते रहते हैं दोस्तों। आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप लोग से एक छोटी सी और रिक्वेस्ट है, जिन कैंडिडेटों ने ये डाक विभाग की जो भर्ती आई है अगर वो नहीं देखें आप लोग तो ज़रूर देख लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वैकेंसी है। ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए जो है अवेलेबल है, आप कहीं से भी बिलोंग करें तो अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो जाते जाते जरूर चेकआउट कीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सभी जानकारी। अब दोस्तों आप सभी को यहाँ पे देखना है बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, मैंने जो है उस पर आ चुका हूँ। अब यहाँ पे जो है सबसे पहला आप लोग का जो क्वेश्चन है कि यह कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड पे है या संविदा आधार पे। दोस्तों आप सभी को पता होगा, एडवर्टाइजमेंट अगर आपने पढ़ा होगा कोई सा भी, चाहे वह जो है वह seven oblique two thousand nineteen की हो या जो है eight oblique two thousand nineteen की हो, कोई भी पढ़े होंगे तो आपको संविदा के नाम पे जो है यहाँ पे कोई भी जो है वह इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई होगी, नहीं मिली होगी, क्योंकि ये जो है दोस्तों परमानेंट जॉब है। आप सभी को पता होगा, अगर आपने जो है अगर विधानसभा वाली वैकेंसी में अगर आप लोगों ने जो है फॉर्म भरा था तो आप सभी को ये चीज़ पता होना चाहिए, क्योंकि मैंने जो है सभी जानकारी आप लोग को उस समय भी दी थी, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से, बिहार सरकार की तरफ से जो है वह वैकेंसी जो निकाली गई है, ठीक है, बिहार विधान परिषद की। ये जो है सभी पोस्ट जो है गवर्नमेंट की है, परमानेंट जॉब है, ठीक है। ये संविदा के आधार पे नहीं है, बल्कि ये जो है गवर्नमेंट जॉब है, आपकी परमानेंट होगी। आपकी जो है अगर एज जब भी आप सिलेक्शन अगर लेते हो, अगर अठारह साल से लेके साठ वर्ष तक की उम्र में जो है आप सभी इस जो है जॉब पे रहोगे, ठीक है। कब तक? साठ वर्ष की उम्र तक, जब तक आप रिटायर नहीं हो जाते हो। हो सकता है बाई चांस ऐसा कोई आपके साथ सिचुएशन आए जिस समय आपकी जो है जॉब को छोड़नी पड़ेगी, वो अलग बात है। लेकिन ये जो है वैकेंसी वह जो है संविदा आधार पे नहीं, बल्कि ये जो है वैकेंसी वह परमानेंट है, ठीक है। उसी के साथ अगर आपको बताऊं कि जो भी कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि ये जो है वह जो है वह कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड पे है, तो माफ़ कीजिएगा दोस्तों, आप लोग की जो है जानकारी यहाँ पे गलत है, ठीक है। क्योंकि अगर आप चाहे तो नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी ऑफिशियल जो है वह नोटिफिकेशन का भी लिंक दे दिया है, आप चाहे तो खुद से भी उसे अच्छे से देख सकते हैं। यानी कि मैंने जो है हंड्रेड परसेंट यहाँ पे श्योर करा है, तब आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग का एक और क्वेश्चन था, क्या जो है वह बिहार विधान परिषद की इन सभी पोस्टों के लिए जो है वह पोस्ट जो है आपकी जैसे प्रमोशन होगी या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए प्रमोशन कैसे होती है, किस विभाग में होती है, किस तरह से होती है, वो आप लोग को सबसे पहले समझना जरूरी है। तो ये जो है सभी ग्रुप डी की पोस्ट थी। कौन सी थी दोस्तों? ग्रुप डी की, जिनमें आप सभी को पता होगा कौन कौन से पोस्ट आप लोग को मिले थे। जैसे Office attendant की, क्रम पत्र वितरक जो लेटर डिस्ट्रीब्यूशन का, इसमें जो है वह रात्रि प्रहरी का था, माली का था, दरबान का था, इसी तरह से जो है सफाई कर्मी के था। इसी तरह से अलग अलग जो है यहाँ पे पोस्ट आए हुए हैं जो हैं, ये सभी ग्रुप डी में आते हैं, ठीक है। तो ग्रुप डी में और कोई जो है आपका इस जो है वह सेक्टर में जॉब बचा नहीं, पोस्ट बचा नहीं, तो इसमें आपकी जो है वो किस पोस्ट पे जो है वह पोस्टिंग हो सकती है। तो आप लोग जो है आप लोग खुद सोच के ये देखिए कि बिहार विधान परिषद में जितने भी ग्रुप डी लेवल की जितने भी पोस्ट थे आप लोग का जो है देख सकते हैं वो सभी पोस्टों पे जो है वैकेंसी यहाँ पे आई है और आप लोगों ने अप्लाई किया है। तो आप लोग का जो प्रमोशन हो सकता था वह इस स्थिति में हो सकता था कि जैसे कोई कैंडिडेट जो है वह Office attendant के लिए यहाँ पे वैकेंसी भरे हैं, ठीक है, और उसी में आपको किसी और जो है वह काम के लिए चुना जाता है। Office attendant में ही जो अलग-अलग विभाग होते हैं तो आपकी जो है उसमें पोस्टिंग हो सकती थी। लेकिन Office attendant की वो भी जो है वैकेंसी वो ग्रुप डी की लेवल की ही है, तो इसलिए यहाँ पे जो है प्रमोशन की कोई बात ही नहीं है, ठीक है। प्रमोशन आप लोग की यहाँ पे नहीं होने वाली है। लेकिन एक जो है यहाँ पे जो सिस्टम है वह विधान परिषद हो या किसी और विभाग में हो, अगर आपकी प्रमोशन नहीं होती है तो किस तरह से आप जो है वह प्रमोशन अपना करवा सकते हो, वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देखिए क्या होता है, जैसे ग्रुप डी की यहाँ पे जितनी भी वैकेंसी आई है, अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हो तो क्या होता है, जो जब इसी विभाग में और भी सारी जो है वह पोस्ट पे वैकेंसी आएगी, उस समय क्या होता है कि कुछ जो है वह विभागीय पोस्ट बची हुई होती है, ठीक है। विभाग वाले कैंडिडेटों के लिए जो इसमें पहले से काम कर रहे हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ जो है पोस्ट यहाँ पे वह रहती है। मान के चलिए ग्रुप सी वाले पोस्टों के लिए यहाँ पे वैकेंसी आती है इस जो है वह सेक्टर में, विधान परिषद में, तो आप अगर विधान जो है परिषद में ही ग्रुप डी लेवल पे अगर कार्यरत हो तो उसके लिए भी आपको जो कुछ ना कुछ जो है यहाँ पे वो पोस्ट खाली रहेगी, ठीक है। क्या रहेगी दोस्तों? पोस्ट जो है खाली रहेगी। तो आपको जो डिपार्टमेंटल विभाग से यहाँ पे जो आपको फॉर्म भरना होगा, उसके बाद आपको जो है यहाँ पे भरने के बाद आपकी उसमें भी एग्ज़ाम होगी, सारी कुछ हो गई प्रक्रिया, तो आपको उसमें भी जो है क्वालिफाई करके सारे कुछ वहाँ पे जो है अपना करके फिर आपकी वहाँ पे सिलेक्शन हो सकती है। तो इस तरह से आपकी एक जो है वह यहाँ पे वह जो है वह पोस्टिंग हो सकती है, यानी कि आपकी जो है यहाँ पे वह बढ़ोतरी होगी पोस्टों में, जो आपकी होगी जो यहाँ पे वह प्रमोशन हो सकती है इस विभाग में। इसी के लिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि विधानसभा में भी जिस समय विधानसभा की यहाँ पे सभी ग्रुप डी वाले पोस्टों पे इंटरव्यू चल रही थी, रिजल्ट आने के जो है कुछ ही समय बाद जो है वहाँ पे वह फिर उसमें जो है दूसरे विभाग के लिए यानी कि दूसरे पोस्ट के लिए उसी विभाग में जो है नई भर्ती आई थी। तो उसमें कैसे यहाँ पे कैंडिडेट के लिए जो है कितनी वैकेंसी आई थी और कैसे उन्होंने वहाँ पे करा था, उसके लिए मैं आपको सबसे पहले उस जो है वहाँ पे वह वेबसाइट पे लेके चलना चाहूँगा आपको। अब दोस्तों आप सब यहाँ पे देख सकते हैं मैं आ चुका हूँ बिहार विधानसभा के जो है वेबसाइट पे, इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे जो है कहीं पे जो नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अब जो है होम पेज से ये अलग कर दी गई है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो एक रिक्रूटमेंट वाले पोर्टल नज़र आएंगे, ठीक है, उस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसी तरह से आपकी जो है एक और जो है यहाँ पे पोर्टल खुलेगी जिसमें आपको नोटिस बोर्ड यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। उस पर जो है आप सभी को इस तरह से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जो है वह इस रिक्रूटमेंट सभी जितने भी आते हैं उनके जो आप मेन पेज पे आ जाओगे यहाँ पे। अब आपको देखना है, देखिए यहाँ पे जो है वह four oblique two thousand eighteen की यहाँ पे जो वैकेंसी आई थी वो अभी भी लिंक यहाँ पे आपको मौजूद मिलेंगे, बहुत सारे यहाँ पे पोस्ट है, ठीक है। ठीक, तो यहाँ पे जितने भी नोटिफिकेशन है आप उसमें अगर पढ़ना चाहो तो डाउनलोड करके के जो है इसे वह पढ़ सकते हो। अलग-अलग जो है डेट में आई थी, यहाँ पे देखिए 2019 में ही ये वैकेंसी जो आई थी 18 में, उसकी सारी प्रक्रिया यहाँ पे हुई है। तो उसी तरह आप सब यहाँ पे देख लीजिए अपना। अब मैं आपको जो है यहाँ पे नई वैकेंसी जो इसकी तरफ से आई थी वो मैं आपको बता दूँ। अब दोस्तों आप सभी देख सकते हैं ये जो वैकेंसी आई हुई थी आप सभी को पता होगा फोर ऑब्लिक टू थाउजेंड एटीन की जो वैकेंसी आई थी अलग-अलग पोस्टों पे, तो वहीं पे देख सकते हैं उसी से ऊपर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। रिपोर्टर की एक वैकेंसी आई थी, इसी जो है यहाँ पे विभाग के लिए और अदर कैंडिडेट के लिए भी उसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लोग देख सकते हैं one oblique two thousand nineteen की है। और इसमें भी आपको देखिएगा कि दोस्तों इसमें भी आपकी पोस्ट आई थी विभाग के लिए भी और अदर कैंडिडेट के लिए भी, लेकिन अभी क्या है इस यहाँ पे नोटिफिकेशन को अब जो है हटा दिया गया है यहाँ से, इसलिए यहाँ पे वह ओपन नहीं हो रहा है। बट कोई नहीं दोस्तों, हम आपको यहाँ पे इतना समझाना चाह रहे हैं कि कैंडिडेट के लिए जो है वह अलग से भी यहाँ पे वैकेंसी आती है जो जिसके माध्यम से वो जो है प्रमोशन हो सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट इसमें प्रमोशन नहीं है। ये साफ-साफ मैं बताना चाहूँगा, इस वैकेंसी में आपकी जो है डायरेक्ट प्रमोशन नहीं है। अगर आप किसी और एग्ज़ाम नहीं देते हैं, विभागीय एग्ज़ाम भी अगर आप नहीं देते हैं, तो आपको जो है 18 वर्ष से लेके जब भी आप सिलेक्शन करते हैं उस दिन से लेके आप जब तक 60 वर्ष आपकी एज नहीं होती है तब तक आप जो उसी पोस्ट पे रहेंगे, ठीक है। क्योंकि ग्रुप डी में कोई ऐसा पोस्ट नहीं है जिस पे आपकी जो है वह पोस्टिंग हो जाए, ठीक है। ये भी एक जो है यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो ग्रुप डी में जितने भी पोस्ट हैं उस पर तो वैकेंसी निकल ही रही है, तो आपकी वहाँ पे जो है वह अलग अलग से जो है उन पे आपकी प्रमोशन नहीं होगी।
तो बचती है यहाँ पे जो आपकी ग्रुप बी में, ग्रुप सी में या ग्रुप ए में, तो इस सब पे जो आप सभी को जो है विभागीय यहाँ पे जो है वह देना होगा। आप सभी को जो है लिखित परीक्षा हो या जिस भी तरह से हो, जब भी एडवर्टाइजमेंट निकलती है तब वहाँ पे देनी होगी। देखिए यहाँ पे जो है one oblique two thousand nineteen की आई थी रिपोर्टर की, ठीक है, उसी टाइम और स्टेनोग्राफर की। जब यहाँ पे four oblique two thousand eighteen की सभी पोस्टों पे वैकेंसी आई थी उसके जो है कुछ दिन बाद ही, ठीक है। तो यही बस मेरा जो है एक बताने का यहाँ पे सेंस बन रहा था कि आपकी यहाँ पे ये जो है वह जॉब आपकी परमानेंट है, ठीक है, संविदा आधार पे नहीं बल्कि ये परमानेंट है। जो रिटायरमेंट पेंशन होगी दोस्तों वो नहीं मिलेगी, ठीक है, बट आपकी जो रिटायरमेंट यहाँ पे आपकी होगी, जितनी आपकी जमा पूंजी होगी वो सारे कुछ आपको मिलने वाले हैं। आप सभी को पता होगा कि अब सिर्फ जो है डिफेंस में ही आपकी पेंशन मिलती है, अन्यथा आपकी वह किसी और जो है विभाग में आपको पेंशन नहीं दी जाएगी। लेकिन रिटायरमेंट जो होती है आपकी वो सभी जो है जोड़ के मिलने वाली है आप सभी को, ठीक है। तो ये कुछ मुझे बतानी थी आप सभी को। और यहाँ पे प्रमोशन इसमें नहीं होगी, एक माध्यम है जो कि आप सभी को आ, जो विभाग का जो है एग्ज़ाम देने के बाद ही या जो भी तरह से होगा आपको उसमें शरीक होने के बाद ही जो है अलग पोस्ट पे आपकी जो यहाँ पे पोस्टिंग हो सकती है, ठीक है। तो यही कुछ मेरे जो है बताने का सेंस था। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और भी जो है वीडियो मैं आपके लिए कल लाने वाला हूँ, तो ज़रूर देखिएगा। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा इसकी जो है कट ऑफ कितनी रहेगी इस बारी की, ठीक है, किस तरह से आपकी सिलेक्शन होगी, वो सभी डाउट आपकी यहाँ पे क्लियर करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।